दोस्तों, YouTube आज के समय में लगभग हर कोई यूज़ करता है, क्योंकि YouTube पर आपको फ्री में हर प्रकार की वीडियोस देखने को मिलती है। अब चाहे वो कॉमेडी हो, एजुकेशनल हो, कुकिंग हो या फिर एंटरटेनमेंट से रिलेटेड कंटेंट हो, आजकल स्टूडेंट से लेकर ओल्ड पीढ़ी तक सभी सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं। शायद इसी कारण YouTube काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुका है। रिपोर्ट्स के मुताबिक YouTube पर 2.5 बिलियन से भी अधिक एक्टिव यूजर्स हैं। आज के समय में YouTube काफी सारे लोगों के लिए करियर ऑप्शन भी बन चुका है, क्योंकि YouTube से लोग काफी अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। एक YouTube क्रिएटर YouTube से अच्छा खासा पैसा कमाने के साथ पॉपुलैरिटी भी गेन कर लेते हैं। तो आज हम ऐसे ही 10 इंडियन youtuber के बारे में जानेंगे जो महीने के YouTube से लाखों नहीं बल्कि करोड़ों में कमाई करते हैं। हमारे इस लिस्ट में नंबर 10 पर है iko7 rider. इनका रियल नेम अनुराग डोभल है। इन्हें लोग babu bhaiya के नाम से भी जानते हैं। ये देहरादून उत्तराखंड से बिलोंग करते हैं। इन्होंने अपनी YouTube जर्नी की शुरुआत जनवरी 2018 में की थी और आज इनके चैनल पर 6 मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर्स हैं। ये अपने चैनल पर व्लॉगिंग, मोटो व्लॉगिंग से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। बात करें इनकी मंथली इनकम की तो ये जनाब सिर्फ YouTube से महीने का करीबन 50 लाख रुपए कमाते हैं। इनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर 4 मिलियन से भी अधिक फॉलोअर्स हैं। निश्चय मल्हान, इन्हें लोग सोशल मीडिया पर ट्रिगर इंसान के नाम से भी जानते हैं। निश्चय मल्हान दिल्ली के रहने वाले हैं। इन्होंने अपने YouTube जर्नी की शुरुआत 17 जुलाई 2014 में की थी। आज इनके ट्रिगर इंसान चैनल पर 18 मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर्स हैं। ये अपने चैनल पर रोस्टिंग की वीडियोस अपलोड करते हैं। इनका वीडियो इतना साफ सुथरा होता है कि हर एज ग्रुप के लोग इनका वीडियो देखना पसंद करते हैं। और ये जनाब अपने ट्रिगर इंसान चैनल से महीने का लगभग 75 लाख रुपया कमाते हैं। इनका YouTube पर एक और भी चैनल है जिसका नाम लाइव इंसान है, जहां ये गेमिंग की वीडियोस अपलोड किया करते हैं। इनके गेमिंग चैनल लाइव इंसान पर 10 मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर्स हैं। अगर इनके इस चैनल की भी अर्निंग ऐड कर दी जाए तो इनकी कमाई कई गुना बढ़ जाएगी। टेक बर्नर, इनका रियल नेम श्लोक श्रीवास्तव है। इनका जन्म 3 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को दिल्ली में हुआ था और इन्होंने अपना YouTube जर्नी साल 2015 में स्टार्ट की थी और आज इनके टेक बर्नर चैनल पर 1 करोड़ से भी अधिक सब्सक्राइबर्स हैं। ये जनाब अपने चैनल पर टेक से रिलेटेड वीडियोस डाला करते हैं। इनका बोलने का अंदाज लोगों को काफी पसंद आता है। अब चाहे फोन अनबॉक्स करना हो या फिर किसी गैजेट का रिव्यू करना हो, ये अपने अलग ही अंदाज में करते हैं।
आज 1000 टाइम जूम करके फ़ोटो खींची जाएगी, किशमिश से लेके बैम्बिनो तक और से लेके चींटे के पैरों तक, सब कुछ।
बात करें इनकी मंथली इनकम की तो ये जनाब YouTube से करीबन महीने का 80 लाख रुपया तक कमा लेते हैं।
நல்ல பிரியாணி
செம்மையா சமைக்கிறான் பயங்கரமா ருசிக்கிறான் எல்லாரும் வாங்க.
இன்னைக்கு ஒரு புட்டி.
वैसे इस चैनल को तो आपने YouTube पर कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा। दरअसल यह एक तमिल YouTube चैनल है। इस चैनल की शुरुआत साल 2018 में पाँच मेंबर्स द्वारा किया गया था, जिसमें चचेरे भाई V Subramanian, V Murugesan, V Ayyanar, G Tamil Selvan और टी मुथु मनिकम जी शामिल हैं। इस चैनल पर 21 मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर्स हैं। इस चैनल को YouTube के तरफ़ से डायमंड प्ले बटन भी मिल चुका है। इस चैनल पर कुकिंग की वीडियोस अपलोड की जाती है, जहां ये लोग खुले मैदान में विलेज स्टाइल में खाना बनाते हैं और फिर सब मिलकर खूब खाना एंजॉय करते हैं, फिर गरीबों को पेट भर खिलाते हैं। इनका यही अंदाज लोगों को काफी भाता है। बात करें इस चैनल की मंथली इनकम की तो तकरीबन ये चैनल महीने की 80 लाख रुपए से भी अधिक की कमाई करता है। दोस्तों, जिन्हें आप experiment king mister Indian hacker के नाम से जानते हो, उनका रियल नेम दिलराज सिंह रावत है। इन्हें प्यार से लोग दिलराज भाई भी कहते हैं। इनका जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को राजस्थान के अजमेर ज़िले में हुआ था। इन्होंने अपने YouTube जर्नी की शुरुआत साल 2012 में एक छोटे से घर से की थी और ये जनाब कहते हैं YouTube पर सक्सेस पाने के लिए।
मेरा घर है और यहीं से मैंने अपने करियर की शुरुआत की थी। मैं आपसे बस एक चीज कहना चाहता हूं कि इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि आप कहां पैदा हुए, किस हाल में पैदा हुए। फर्क पड़ता है तो बस एक चीज से, और वो है ये कि आप जिस हाल में पैदा हुए वैसे ही रहना चाहते हैं या फिर वो सब हासिल करना चाहते हैं जिसकी आप ख्वाहिश रख सकते हैं। अगर वो सब हासिल करना है तो मेहनत करनी पड़ेगी। मैंने पूरे दस साल यहाँ पर बिना बिजली के टपकते हुए पानी के अंदर बिना कुछ सोचे समझे मेहनत की और आज मेरे पास आप लोग हो।
आज इनके मिस्टर इंडियन हैकर चैनल पर 31.7 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं। ये अपने चैनल पर एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते हैं। अगर इनकी मंथली इनकम की बात की जाए तो दिलराज महीने का लगभग 90 लाख रुपया कमाते हैं। हमारे इस लिस्ट में नंबर पाँच पर है क्रेजी एक्स वाई जेड। इनका real life name Amit Sharma है। इनका जन्म 11 सितंबर 2000 को बानसूर अलवर राजस्थान में हुआ था। अमित शर्मा ने अपना YouTube जर्नी की शुरुआत साल 2017 में की और आज इनके क्रेजी एक्स वाई जेड चैनल पर 27.3 मिलियन सब्सक्राइबर है और ये भी नई नई एक्सपेरिमेंट की वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करते हैं। इनके अर्निंग की बात की जाए तो ये सिर्फ़ YouTube से महीने का एक करोड़ रुपए कमा लेते हैं। क्रेजी एक्स वाई जेड के अलावा अमित शर्मा का youtube पर तीन और चैनल है, the Indian unboxer, crazy X Y Z shorts, Amit X Y Z. इन चैनलों से भी ये अच्छी खासी कमाई कर लेते हैं। गेमिंग कम्युनिटी का नाम आए और टेक्नो गेमर्स का नाम ना आए, ऐसा हो नहीं सकता। इनका रियल नेम उज्जवल चौरसिया है। इनका जन्म 12 जनवरी 2002 को दिल्ली में हुआ था। इन्होंने अपना YouTube करियर साल 2017 में शुरू किया और आज इनके चैनल पर 34.5 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, जहां ये गेमिंग की वीडियोस अपलोड करते हैं। इनके द्वारा खेला जाने वाला पॉपुलर गेम जी टी ए 5 है। बात करें इनके मंथली इनकम की तो ये जनाब महीने के तकरीबन एक करोड़ पचास लाख रुपए कमाते हैं। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, उज्जवल चौरसिया का टेक्नो गेमर्स के अलावा तीन और भी चैनल है। ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा अगर इनके सारे चैनल्स की अर्निंग ऐड कर दी जाए तो इनकी कमाई कई गुना बढ़ जाएगी। वैसे अगर आप टेक्नो गेमर्स के सबसे बड़े वाले फैन हो तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। वैसे दोस्तों, इस चेहरे को तो आप जानते ही होंगे, ये हैं जाने माने youtuber dhruv rathi. इनका जन्म 8 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को हरियाणा में हुआ था। फिलहाल ये जनाब जर्मनी में रहते हैं। इन्होंने अपना YouTube जर्नी 8 जनवरी 2013 में शुरू की और आज इनके चैनल पर 11.8 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। ये अपने चैनल पर politics, environmental issue, science and fact से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। अब बात करें dhruv rathi की मंथली इनकम की तो ये जनाब सिर्फ youtube से महीने के एक करोड़ पचास लाख रुपए कमाते हैं। इसके अलावा इनका दो और भी चैनल है, dhruv rathi ब्लॉग्स, जहां ये ब्लॉग वीडियो अपलोड करते हैं। ट्रैक इन टेक उफ अरुण प्रभु देसाई, जो कि एक टेक youtuber हैं। इनका जन्म 1976 में पुणे में हुआ था। इन्होंने अपना YouTube करियर 2 नवंबर 2011 में शुरू किया और अब तक ये जनाब 13 मिलियन से भी अधिक सब्सक्राइबर अपने ट्रैक इन टेक चैनल पर कंप्लीट कर चुके हैं। अरुण प्रभु देसाई अपने चैनल पर टेक से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। फोन अनबॉक्सिंग, किसी गैजेट का रिव्यू करना हो या फिर कोई tech news. Arun Prabhu Desai YouTube से महीने के तकरीबन एक करोड़ नब्बे लाख तक की कमाई कर लेते हैं। इसके अलावा इनका और भी कई सारा चैनल है जहां से ये अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर लेते हैं। आज के हमारे इस लिस्ट में नंबर एक पर है इंडिया के जाने माने ब्लॉगर sourav joshi. इनका जन्म 8 सितंबर 2000 को उत्तराखंड के हल्द्वानी में हुआ था। इसने अपने YouTube जर्नी की शुरुआत 19 फरवरी 2019 को किया और आज इनके चैनल पर 21.8 मिलियन सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं, जहां ये अपना लाइफ स्टाइल लोगों के साथ शेयर करते हैं। कम समय में बहुत तेजी के साथ ग्रोथ पाने वाले ये पहले इंडियन youtuber हैं। इनके वीडियो अपलोड करते ही कुछ ही घंटों में इनके चैनल पर मिलियंस ऑफ व्यूज आ जाते हैं। अब डालते हैं नजर इनके मंथली इनकम पर। ये जनाब महीने के सिर्फ youtube से ढाई करोड़ रुपए तक की कमाई कर लेते हैं। तो ये थे हमारे आज के सबसे ज्यादा कमाई करने वाले इंडियन youtuber. वैसे इन सब में आपके फेवरेट youtuber कौन है हमें कमेंट में जरूर बताना, और जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।